दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं AGRI MASTI. क्या आप एग्रीकल्चर का स्टूडेंट हैं? क्या आप bpsc, bao, sdao का तैयारी करते हैं या फिर एग्रीकल्चर स्टूडेंट के नाते किसी अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम का तैयारी करते हैं? अगर हाँ करते हैं तो ये स्वाभाविक है कि आप कई सारे टीचर्स का वीडियो देखते होंगे यूट्यूब पे, और कई बार आप लोग क्या करते हैं कि उन टीचर्स के बातों पे बिल्कुल भरोसा कर लेते हैं कि वो कह रहा है वही सही है। लेकिन मैं आज आपके सामने प्रूफ के साथ दिखाऊंगा कि जिन टीचर्स का आप वीडियो देखते हैं उनका वीडियो आपके दिमाग को कैसे भ्रमित करता है। फिलहाल उदाहरण के लिए आप अपने मोबाइल स्क्रीन पे एक थंबनेल देख रहे होंगे, शायद आप इनको जानते होंगे। मैं भी इनका वीडियो बहुत देखता हूँ और मैं भी सभी टीचर्स का वीडियो देखता हूँ। ये स्वाभाविक है, सभी लोग देखते हैं, मैं भी देखता हूँ। लेकिन कई बार क्या होता है ना कि ये लोग गलत जानकारी दे देते हैं, और कई गलत जानकारियाँ देने के बावजूद भी मैं मैंने आज तक ये ऐसी वीडियो का कभी नहीं बनाई। लेकिन मैंने सोचा कि जब परीक्षा सर पे है और छात्रों के दिमाग में गलत जानकारी जाएगा तो उनके ऊपर क्या असर आएगा। मैं अब आपको बताता हूँ कि हुआ क्या है। दरअसल बात ये थी कि bao का यानी बिहार bpsc bpsc के द्वारा कई सारे एग्रीकल्चर के दस सौ इक्यावन पदों के लिए वैकेंसी निकली थी, जिसमें bpsc के द्वारा पेपर में आउट हुआ कि bpsc के कुल दस सौ इक्यावन पदों के लिए पचास हज़ार फॉर्म भरे गए हैं। और वो अब अभी आप अपने मोबाइल स्क्रीन पर देख भी सकते हैं। लेकिन सिर्फ इतना ही न्यूज़ मिलने के बाद एक महाशय ने क्या किया, उन्होंने ये किया कि उन्होंने पता नहीं किस बेसिस पे यहाँ तक ये भी बता दिया कि एक सीट के लिए कंपटीशन कितना है। और उन्होंने ये भी बताया वीडियो में कि एक सीट के लिए bao का बात करें, block agriculture officer के लिए बात करें तो 35 से 40 एक सीट के लिए छात्र फॉर्म भरे हैं, जिसका कोई क्रेडिबिलिटी नहीं था। मैं भी जानता हूं कि आप लोग उन उनके बातों में आ गए होंगे और आपने सोचा होगा कि नहीं ये जो बता रहे हैं सही है, लेकिन वास्तव में वो चीज़ सही नहीं था। वास्तव में वो चीज़ बिल्कुल गलत बात थी। उसमें कहीं जन उसमें कहीं सही वाला बात ही नहीं था, क्योंकि पूरा हंड्रेड परसेंट गलत था, उसका कोई सोर्स नहीं था। मैंने bpsc का वेबसाइट खंगाला, उस पर भी कहीं नहीं मिलेगा आपको कि किस सीट के लिए कितना फॉर्म गिरा हुआ है। सिर्फ आपको इतना पता है कि दस से इक्यावन पदों के लिए टोटल पचास हज़ार फॉर्म भरे गए हैं और इसके अलावा कुछ भी नहीं लिखा गया था। मैं वो पेपर का कटिंग अभी आपको मोबाइल स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, जैसे आप देख सकते हैं। तो आप लोग इन जैसे फर्जी टीचर्स के चक्कर में ना पड़ें, समय कम है। और जो स्टूडेंट तैयारी करता है ना, उसको पता होता है कि कैसे तैयारी करना है, क्या चीज़ होता है। और जब इतने बड़े बड़े टीचर्स के द्वारा गलत जानकारी छात्रों के दिमाग में भरी जाती है तो उसका बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। और मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं, मैं फ़िलहाल पटना में ही हूँ, बगल में ही bpsc है, बिहार लोक सेवा आयोग। मैंने वहाँ भी जो उसमें कर्मचारी हैं मैंने उनसे भी पता किया, जो पहले से एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में कार्यरत अफसर्स हैं, अधिकारी हैं, मैंने उनसे भी पता किया, लेकिन कहीं पे ये जानकारी नहीं मिली कि एक सीट के लिए कितना कंपटीशन है। अतः आप लोगों से मैं यही कहूँगा कि आप इन जैसे फर्जी टीचर्स के वीडियो में न पड़े। इन लोगों का सिर्फ एक ही मोटिव है कि अपना कोर्स बेचेंगे और पैसा कमाएंगे।
आपका पेपर क्रैक होता है कि नहीं होता है इससे इनका कोई मतलब नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा छात्र इनका कोर्स परचेज करें, बस ये लोग यही चीज़ का प्रचार करते हैं। और कई बड़े बड़े जो टीचर्स हैं एग्रीकल्चर में, जिनके सब्सक्राइबर बहुत ज़्यादा हैं, जो सब्सक्राइबर्स के बेसिस पे मैं जानता हूं कि आप लोग वीडियो देखते हैं, बढ़िया ब्लेजर लगा के आया, टाई मार के आया, बढ़िया पीछे डिजिटल बोर्ड रखा है, तो आप उसके वीडियो और बातों पर भरोसा कर लेते हैं। लेकिन आप लोगों से मैं यही कहना चाहूँगा कि आप लोग ऐसे टीचर्स के वीडियो पर आंख बंद करके भरोसा मत करिए। और जहाँ तक ये बात थी ना कि पर सीट के लिए कितना कंपटीशन है, इसका कोई अभी bpsc के द्वारा क्लेरिफिकेशन नहीं है। तो आप लोग ये मान करके चलिए कि bpsc के लिए जो दस सौ इक्यावन पोस्ट था उसके लिए कुल पचास हज़ार फॉर्म गिरा है, किसके लिए कितना गिरा है इसका कोई जानकारी नहीं है। और मैं आपको बता दूं, उम्मीद यही है कि सबसे ज़्यादा कंपटीशन कहीं होगा तो वो बीएओ का पोस्ट के लिए ही होगा, क्योंकि बीएओ का पोस्ट सबसे ज़्यादा था और उसमें जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया था वो सबसे कम था, मतलब, मतलब स्टैंडर्ड था। कहने का मतलब कि सिर्फ बीएससी एग्रीकल्चर जो किया हुआ है वो फॉर्म भर सकता है। अतः आप लोग समझ सकते हैं कि सबसे ज़्यादा कंपटीशन कहीं होगा, सोच करके देखिएगा तो पता चलेगा बीएओ में ही होगा। और इन जैसे टीचर्स का वीडियो के चक्कर में पड़ेंगे तो ये लोग तो ये भी बता रहे थे कि पेपर छः महीने बाद होगा, लेकिन पेपर मात्र एक महीने में होने वाला है। एक बार फिर से कहूँगा कि इन जैसे टीचर्स के वीडियो को मत देखिए, बहिष्कार कीजिए, रिपोर्ट करिए। मैंने आज तक ऐसी वीडियो कभी नहीं बनाया था। मैं जैसे मैंने आपको पहले बोला कि मैं खुद इनके वीडियो देखता था, लेकिन मैंने कई बार देखा, फिर भी मैंने सोचा कि चलो ठीक है। लेकिन अब क्या हुआ, जब पेपर पेपर्स का मात्र एक महीना भी नहीं बचा है, फिर भी ऐसी जानकारी जब छात्रों के दिमाग में जाएगा तो क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। इसलिए मैं कहूँगा कि आप लोग अपना दिमाग का प्रयोग करिए, पेपर होने का समय बहुत कम है, बढ़िया से तैयारी कीजिए और इन जैसे टीचर्स का बहिष्कार करिए। धन्यवाद।